आज की हमारी रेसिपी है बिल्कुल इजी और आसान। आप घर के ही सामान से, बिल्कुल थोड़े से सामान में इसे इजीली घर पर ही बना लेंगे। और ये खाने में भी बहुत टेस्टी बनी है और देखने में भी आपको लग ही रहा होगा कि ये कैसी लगी होगी, लग रही होगी। ये देखिए, ये डेकोरेट करने के बाद कुछ इस तरह की दिख रही है और यह नहीं है कि ऐसी बनी है, देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सी बनी है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रही है। चलिए हम रेसिपी की तरफ़ चलते हैं। एक पैन ले लेंगे हम, सॉस पैन ले लेंगे, इसमें डालेंगे हम एक कप के बराबर पानी और आज से दस पत्ती हम इसमें डाल देंगे केसर की। चीनी आप अपने यहाँ पर ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं, आपको जितनी चाहिए। इसकी चाशनी बना लेंगे। याद रखिए हमें चाशनी इसकी एक तार वाली बिल्कुल नहीं बनानी है, बस हल्का ही इसे इतनी देर तक बनानी है जो हमारी चीनी घुल जाए और ये हल्की चिपचिपी सी बने। ये देखिए चाशनी हमारी बन चुकी है, हम देख लेते हैं। ये देखिए इसमें एक तार बिल्कुल नहीं है और ये हल्की चिकनी चिकनी सी बनी है, यानी कि हमारी चाशनी बनके तैयार है। हम गैस को कर देंगे बंद और चाशनी को हम इस तरह से चलाएँगे और इसे एक साइड में रख देंगे। एक पैन ले लेंगे, इसे चढ़ाएँगे गैस पे और एक गिलास दूध करेंगे इसमें ऐड। दूध को हमें इस तरह से चलाना है और इसमें चलाते चलाते हमारा जब दोबारा दूध में उबाल आ जाएगा, इस तरह से हम हल्के हाथ से चलाते रहेंगे और इसमें सूजी ऐड करेंगे। आप सूजी की अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी सूजी ली है और सूजी हमारी एकदम से जो है गाढ़ी होने लगती है। ये देखिए दूध हमारा गाढ़ा होने लगा है। हम इसे इसलिए चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे से लग जाएगी और हमारी रेसिपी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। ये देखिए गाढ़ी होने लगी है, दूध में ये अच्छे से मिल भी गई है और हम इसे लगातार नहीं चलाएँगे सूजी डालते पे तो ये नीचे से चिपक जाएगी। और अभी इसमें हमने चीनी भी ऐड कर ली है, इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। मीठा फीका आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। हम इसे कंटिन्यू इसी तरह से चलाते रहेंगे अलट पलट के।
ये देखिए हमने यहाँ पर ये चीनी, थोड़ी चीनी हम इसमें और ऐड कर रहे हैं। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप सिर्फ एक ही बार चीनी डालें, थोड़ी या ज़्यादा। इसी तरह से चलाते रहेंगे हम इसे और अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है सूजी हमारी। हम इसे चलाते हुए इसी तरह से पका लेंगे। ये देखिए हमारी सूजी जो है उसने पैन बिल्कुल छोड़ दिया है नीचे से और ये पक गई है अच्छे से। ये देखिए हमने गैस को कर दिया है बंद और एक बर्तन लेंगे। याद रखें हमें बर्तन यहाँ पर गहरा सा ले लेना है। और जो सूजी बना के हमने तैयार करी थी वो इस बर्तन में करेंगे। और इसे अच्छे से फैला लेंगे पूरे बर्तन में। ये देखिए सूजी हमारी अच्छे से फैल गई है पूरे बर्तन में। अब हम इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, कम से कम आधे घंटे के लिए। हम इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं और बाहर भी रहने दे सकते हैं। एक पैन ले लेंगे, इसमें डालेंगे दूध, एक गिलास दूध। मैंने यहाँ पर कच्चा पक्का आपके पास जैसा भी है आप ले सकते हैं। अगर आप पका हुआ दूध ले रहे हैं तो यहाँ पर मलाई भी उसी में ऐड कर दें और इसे गैस पे रख दें। एक एक कटोरी में लेंगे हम यहाँ पर दूध थोड़ा सा और इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए हमने इसे मिला लिया है और दूध में भी हमारे उबाल आने लगा है। इसे हम चलाएंगे दूध को।
और जो हमने चीनी ली है, इसमें आप अपने हिसाब से ले रख सकते हैं, मीठी, फीकी, ज़्यादा या कम। और जो कॉर्नफ्लोर हमने बना के रखा है, हम इस तरह से चलाते रहेंगे इसे हल्का हल्का और इसमें ऐड करते रहेंगे। देखिए, ये दूध को बहुत जल्दी से गाढ़ा कर देता है, आप देख सकते हैं। और इसमें इलायची पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएँगे। आपके पास केवड़ा है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं इसके जगह। और गुलाब जल, कुछ भी आपको जो अच्छा है वो कर देंगे इसमें ऐड। और ये देखिए सूजी जो हमने बैटर बनाया था वो हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। और जो हमने दूध का बैटर बना के तैयार किया है वो हम इसके ऊपर से ऐड करेंगे। और इसे भी हम इसी के ऊपर से अच्छे से फैला देंगे पूरे बर्तन में। हमने उसे, इसे उसी के ऊपर से फैला दिया है पूरे बर्तन में अच्छे से। इसे हम पूरे बर्तन में अच्छे से फैलाएँगे। कहीं पर मोटा पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मीडियम पूरे बर्तन में फैलाएँगे। ये देखिए हमने इसे फैला दिया है। अब यहाँ पर लेंगे हम ड्राई फ्रूट। आपके पास जो भी अवेलेबल है आप वो डाल सकते हैं, और नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर दें। मैंने इसमें डाली चिरौंजी, काजू, बादाम, किशमिश। अगर आपके पास इसकी जगह कटे हुए हैं तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने लिए फूल की पत्ती, ताकि हमारा फ्लेवर जो
और इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे फ्रिज में आधे घंटे के लिए। ये देखिए आधा घंटा हमारा हो चुका है। अब हम एक इस तरह की करछी लेंगे और इसे कर लेंगे कट गोल पीस में। आप चाहें तो किसी और पीस में भी कट कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। हमने इसे चौकोर शेप में कट करा ये देखिए। अब हम इसे एक प्लेट में लगाएँगे। ये देखिए कुछ बनने के बाद इस तरह का फ्लेवर इसका आया है। देखने में कुछ ऐसी लग रही है। जो चाशनी हमने बना के रखी थी वो इसके ऊपर से ऐड करेंगे। हमारी suji ki barfi बनकर तैयार है। रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।